मैं साधन दास हाथ जोड़ के अर्ज करता हूँ कि पेज नंबर पचास। गौतम ऋषि ने इंद्र महाराज को शराब दिया, सो वो कोड़ी हो गए और उनके बदन में सुराख और बंग हो गए। और कहते हैं कि गौतम ऋषि ने चंद्रमा को शराब दिया और उनकी धोती के छांटों से चंद्रमा में काले दाग पड़ गए और रामचंद्र जी के जूते झाड़ने से पत्थर से फिर औरत हो गई और गंगा जी गौतम ऋषि को मुँह से बोले कि तुम अपने घर वापस चले जाओ। तो गौर करो कि आदमी को मालिक ने अक्ल समझने के वास्ते दी है, सो तुम सब संसार के लोग अपनी अक्ल से समझो कि गंगा जो है वो तो जल है, जल मुँह से कब बोल सकता है और चंद्रमा जो है ज्योतिष स्वरूप है, वो ऐसे खोटे कामों के ऊपर पहरा क्यों देते। और गंगा का मान और बुजुर्गी इस वास्ते है कि वहाँ पर साधु फकीर और अच्छे लोग तपे हैं, जिससे इस नदी का नाम प्रगट है। नहीं तो जैसे और नदी है वैसे गंगा भी एक नदी है। और जो कोई ये ख्याल करे कि गंगा का पानी नहीं बिगड़ता है और कीड़े वगैरह नहीं पड़ते हैं और दूसरे नदियों का पानी खराब हो जाता है और कीड़े वगैरह पड़ जाते हैं, इससे गंगा में ये बात ज़्यादा है। सो भाई मेरो, इसका सबब ये है कि इन महाजनान ने गंगा के नाम का पाप करके अभी तक रोग नहीं किया है, जिसे ये पानी नहीं बिगड़ता है, और दूसरी तमाम नदियों के नाम का पाप करके रोग कर दिए हैं, जिससे उन नदियों के पानी में कीड़े पड़ जाते हैं और पानी खराब हो जाता है। सो जिस दिन गंगा के नाम का पाप करके गंगा को रोग कराया, उस दिन इसका पानी भी खराब हो जाएगा। इस तरह से ये बात पेशतर से ही प्रकट कर दी है कि गंगा जी आलोप हो जाएगी और इसका मातम कम पड़ जाएगा। सो भाई मेरो, आलोप हो जाना और मातम और मान कम हो जाना गंगा का यही ये ही है कि ये बनिए लोग, ये बनिए महाजन लोग गंगा के नाम का पप कराना शुरू करके इसको रोक करा देंगे। सो तो उस पाप के होने से गंगा के पानी में ये बात जो अब है नहीं रहेगी और इसके पानी में कीड़े वगैरह पड़ने को लग जाएंगे। तो फिर संसार के लोगों के दिल में गंगा का मान और मातम कम हो जाएगा और दुनिया खुद ही कहने लगेगी कि अब गंगा आलोप हो गई है और इसका मातम कम हो गया है, जिसे पानी खराब होकर कीड़े वगैरह पड़ने लगे हैं। और ख्याल करो कि जल तो सदा निर्मला है, परंतु इन बनिए बेईमानों ने जगह जगह जादू से रोक करके जमीन माता को बीमार कर दी है।
और जो कि मैं बरसता है उसको दुनिया इंद्र कहती है। सो इंद्र महाराज तो तीरन तारन हैं और दीन दयाल हैं, परंतु इन बनियों ने ये कैसा झूठ का जाल चलाया है। पेज नंबर 51 कि जल कोई आदमी नहीं है कि जो अहिल्या से हराम करने को आया होगा, क्योंकि जल तो दीन दयाल है और जमीन आसमान सब जल की ही माया है और सब जीवाजुन जल ही की माया है, क्योंकि परमेश्वर भी जल ही है और हम तुम सब दुनिया जल की ही माया है और जल की ही पैदाइश है। सो जल कोई आदमी थोड़ा ही है, जल तो बरसता है सो हम और तुम सभी देखते हैं। सो जबकि जल जमीन माता पीती है, जब जल बरसता है सो सब ही देखते हैं। और जो कि संसार ने गौतम ऋषि की औरत को पाप लगाया है वो बनियों का जाल है, जिसे संसार के लोग ऐसा कलमा कहते हैं, क्योंकि जल कोई आदमी थोड़ा ही है जो गौतम ऋषि की औरत से हराम करता। ये बनियों का गुप्ती पाप है। सो सब तुम हिंदू मुसलमान और अंग्रेज समझो और ख्याल करो कि पहले रावण ने राक्षसी पाप चला करके राक्षसी वेद और राक्षसी वेद की किताबें और टिपना वगैरह संसार के भुलाने के वास्ते चला दिए थे, उसी तरह से इन बनियों ने भी चला दिए हैं। और जो कि दुनिया भूली हुई है सो इस तरह से तो नहीं भूली हुई है, परंतु 84 लाख कुंडियों के ऊपर नारगी बनाई हुई है, वहाँ पर पाप कराते हैं जब दुनिया की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। और दुनिया ये जो कहती है कि चंद्रमा गौतम ऋषि के घर इंद्र महाराज के पैरे पर खड़ा हुआ, सो ये बात खिलाफ अक्कल के है, क्योंकि चंद्रमा बुरे काम के पैरे पर नहीं खड़ा हो सकता और सूरज चंद्रमा कोई आदमी थोड़ी है जो पैरे पे खड़ा रहे, क्योंकि सूरज चंद्रमा तो मालिक ने ज़मीन माता के शरीर में जोत बनाई है। सो ये ज़मीन माता के शरीर में रोशनी है कि जिस तरह से आदमी के शरीर में रोशनी है उसी तरह से ज़मीन माता के शरीर में सूरज चंद्रमा की रोशनी है। और संसार के लोग ये जो कहते हैं कि अहिल्या अपने खाबिंद की बदुआ से पत्थर की बन के गंगा की तीर ऊपर जा पड़ी थी और फिर पत्थर से औरत होकर आसमान पर चली गई थी, सो ये बातें बिल्कुल झूठ है और ख्याल करने के लायक है कि औरत पत्थर नहीं बन सकती और न आसमान पर जा सकती है। ये तो बनियों ने दुनिया के भुलाने के वास्ते राक्षसी पाप चलाया है और जो ये गौतम ऋषि और इंद्र महाराज वगैरह का हाल और भी अनेक तरह की झूठी बातें दुनिया में प्रकट की है, सो ये बातें तमाम तुलसी कृत रामायण में की जो तुलसीदास ने बनाई है और भागवत में लिखा हुआ है और अवतार चरित्र में भी लिखा हुआ है। सो तुम सब संसार के लोगों ने इन किताबों में ये बातें लिखी हुई देखी होगी। साध अनूपदास, Kitab jagathitkarni छावनी, एरनपुरा, शिवगंज, मारवाड़, तीस सत्तर सत्ताईस, फ़ोन नंबर ज़ीरो उनतीस छिहत्तर सत्ताईस तीस चौबीस।